ज्यान से सुनिये और देखिये। कल गीता अपने दादाजी के साथ चीडिया घर गई थी। उसने देखा कि शेर के पिंजरे के पास बहुत भीड थी। सामने लोग लंगूर को मूंफली और केले खिला रहे थे। देखो, वह लिखा है। चीडिया घर के जानवरों को खाना देना मना है। दादाजी, वह देखिये काले मूह का बंदर। बिटिया, वह लंगूर है। लंगूर का मूह काला होता है। एक जगह गेंडा दिखाई दिया, जिसकी नाग पर बड़ा सा सींग था। साथ वाले बाड़े में लंबी गर्दन वाला जिराफ धीरे धीरे टहल रहा था। गीता, दादाजी को खीचते हुए आगे ले गई। वहां भालू, दो पैरों पर खड़ा था। एक तालाब में रंग बिरंगी मचलियां और बठक तैर रही थी। दादाजी, दादाजी, वह देखिए, पत्थर चल रहा है। बिटिया या कचुआ है, जब इसे डर लगता है तो वहां अपनी गरदन और हाथ तैर अपने खोल में छिपा लेता है। खोल इसका रक्षक है। एक बड़े तालाब में मगर तैर रहे थे। जैसे ही एक मगर ने मूँ खोला, गीता ने डर कर दादाजी का हाथ पकड़ लिया। कुछ और आगे एक बड़ा सा पिंजरा था। उसमें बहुत सी चिडिया थी। गीता ने खुशी से ताली बजाई। वहाँ देखो, हरियल तोता। हाँ, और उधर देखो, वह सफेद वाला विदेशी काका कोआ है। इसे कातुआ कहते है। दादाजी, कुछ चिडिया तो हमारे गर के पास भी दिखाई देती है, जैसे गोरेया। पिछले साल, पिकनिक पर हमने बाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था। दादाजी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पक्षी शुतुर मुर्ग होता है। वह देखो, शुतुर मुर्ग पेड की छाय में खड़ा है। चिडिया घर में हाथी और उट की सवारी भी कर सकते हैं। सामने आइसक्रीम का एक फेला था। दादा जी ने अपनी लकड़ी ठिकाई और गीता के लिए आइसक्रीम खरी दी। अब तक दोनों ठक चुके थे। वे चिडिया घर के दरवाजे से बहार आए, बस पकड़ी और अपने घर आ गए। झाल झाल कि अट जप दो